गाइस फाइनली गेम के अंदर हाई स्कोर सीजन स्टार्ट हो चुक है और हमारे पास न्यू केरम पास भी आ जुक है इसकी एन्बोक्सिंग वीडियो में बाद में अप्लोड करूँगा अभी जो है न न्यू इवेंट्स को कंप्लीट करते है न्यू इवेंट्स में एक तो सिनेमा पाटी का इवेंट आ गया है इसको भी बाद में कंप्लीट करेंगे ठीके इसको कंप्लीट करने के लिए मैं 30 एड्स देखने पड़ेंगे तो इसके अलावा आज की इस फीडियो में मैं कंप्लीट करने वाला हूँ है इसके अंदर जो हमें एनिमेटिड फ्रेम और लेजंडरी स्ट्राइकर मिल रहे है न ये दोनों गाईज जो रिवोड्स है मैं आपको आज किस वीडियो में निकाल कर देखाऊंगा क्योंकि जेम्स बहुत है हमारे पास यार और जो हाई स्कोर सिजन का में इवेंट है हाई स्कोर शोडाउन वाला वो आज 11 बज़े आए वाला वो फाइनली मिल गए स्पिन के अंदर तो अच्छी बात है यार वैसे लोग कॉमेट्स करते रहते हैं कि मिनी क्लिप ने ये जो चेस्ट है क्या सरफ दिखाने के लिए रखे हुए हमें कभी मिलते तो है नहीं ये चेस्ट और यहाँ पर फाइनली मुझे जो है ना फ यहाँ पर जैसा कि आप लोग दे सकते हो भाई मेरे 700 जेम्स अभी तक मैं खर्च कर चुका हूँ इस जैकपोर्ट वाले इवेंट के अंदर और फाइनली यहाँ पर मुझे लेजंडरी स्ट्राइकर के पीसिस मिल जाते हैं गाईज अगर आप जो है ना वहाई स्ट्राइक वाला इवेंट पूरा कंप्लीट करते हो और लेजंडरी स्ट्राइकर के सारे पीसिस कलेक्ट भी करते हो तो भी आपको एक बार ज़रूर जो है ना इस स्ट्राइकर के पीसिस निकाल ले होगे हर बार ऐसा ही होता है तो इस बार भी मेरे ख्याल से ऐसा ही होगा तभी आप जो है ना इस स्ट्राइकर को फ्री में मेक्स कर पाओगे और उसके बाद गाईज यहां पर अगेंट से मुझे जो है ना वो हाई स्कोर का चेस्ट मिल गया अच्छा लगा यार मुझे देख करके मिनी किलब अभी यह न्यू जितने भी चेस्ट हैं वो देना स्टार्ट कर दि देखेंगे भाई यह फ्रेम कैसा लग रहा है प्रोफाइल में और इस फ्रेम और स्ट्रैकर को निकालते हुए गाईज मेरे पंदरांसो जेम्स में वेस्ट कर दिये इन दोनों रिवोड्स के लिए बाकि आप लोग कॉमेट्स में बताना है कि यह वर्थ है या नहीं गाई मेरी वाली टुरिक यूज कर सकते हैं वैसे मैंने वीडियो बना नहीं थे इसलिए गाईज मैं यह कर रहा हूँ वारना मैं अपनी दूसरी आइडिस के अंदर अपनी अपनी सेम टुर्क की यूज करता हूं लास्ट डे जो है ना स्पिन करता हूं और मुझे पहले दूसरे स्पिन के अंदर रिवोर्ज मिल जाते हैं बागी यहां पर मैंने जो है ना वो एनिमेटड जो फ्रेम है वो यूज कर लिया है बट मेरी प्रोफाइल पिक के साथ वो कुछ ज्यादा खास नहीं लग रहा था लेकिन यह जो मेरे पास एक प्रोफाइल पिक्चर थी हीरो वाली अफ्तार था जो मेरे पास इसके साथ यार यह बहुत ही खतरनाक लग रहा था मतलब नेक्स्ट लेवल लग रहा था आप लों को यह फ्रेम कैसा लगा भाई कोमेंट्स करके लाजमी से बताना है और लेजंडरी स्ट्राइकर को फिलाला भी मैं मैं मैंक्स अप्ग्रेड नह अला हाफिज